S I की पासबुक अपलोड करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी S S O I D में लॉगिन करना है। उसके बाद में आपको यहाँ S I P F old और न्यू दिखाई देंगे, तो आपको न्यू पे क्लिक करना है। यदि ये ऑप्शन आपको नहीं दिखाई देता है यहाँ पे, तो आप यहाँ पे अदर एक्टिव ऐप्स इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इन सभी ऐप्स में आप उसको ढूंढ लें। यहाँ आपको ढूंढ कर उस पर क्लिक करें। जैसे ये मिल गई है तो यहाँ पे आप न्यू पे इस ऑप्शन पे क्लिक करें और आगे बढ़ें। यहाँ आप क्लोज़ कर दें। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एस I की और एन पी एस की सारी जानकारी मिल जाएगी, जी पी एफ दो हज़ार चार सभी की। तो यहाँ पे नीचे की तरफ ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं इनमें से आपको यहाँ पे update e bag इस पर क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको नेक्स्ट स्क्रीन पे जो है यहाँ पे update e bag, जिसमें आपको यहाँ पे सिलेक्ट स्कीम स्कीम पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ एस I इस पर क्लिक करें। यहाँ पर जो आप फाइल सिलेक्ट करेंगे पी डी एफ फाइल, वो आपकी यहाँ पे देख लें कि कितने एम बी की है। जैसे दस एम बी से आपको बड़ी नहीं होनी चाहिए वो फाइल, दस एम बी से छोटी फाइल होनी चाहिए। अब आप यहाँ पे एस I का कौन सा डॉक्यूमेंट जो है आप अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसको सिलेक्ट कर लें, जैसे कि बीमा रिकॉर्ड बुक। उसके बाद में आप यहाँ चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे और जहाँ पे भी आपकी ये फ़ाइल जो पड़ी हुई है वहाँ से आप उसको सिलेक्ट करेंगे उस फाइल को, और फिर उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। जैसे कि ये मेरी फ़ाइल जो है एस I बीमा रिकॉर्ड, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद नीचे जो ये ओपन इस पर क्लिक करें तो ये फ़ाइल जो है सिलेक्ट हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे इस फाइल को जो है सेव पे क्लिक करते हुए इसको सेव कर देना है। तो सेव पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो फाइल है वो जो है डाटा सेव सक्सेसफुली हो गया है। तो आपको यहाँ नीचे दिखाई दे जाएगी आपने जो भी सेव किया, अपलोड की है, और आप यहाँ इसको इस जगह पे क्लिक करके आप इस जो अपलोड की है आपने फ़ाइल, इस फाइल को आप देख भी सकते हैं। आपके द्वारा अपलोड की हुई फ़ाइल को आप आसानी से यहाँ देख सकते हैं कि आपने जो अपलोड की है फ़ाइल वो सही से की है या नहीं की है। तो इस प्रकार से आप अपना जो है एस I की जो पासबुक है उसको आप अपलोड कर सकते हैं।